हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आर यूट्यूब चैनल तो आए देखते हैं कि इंटरनेशन रिलेशन्स में आज न्यूस पेपर में ऐसा क्या वैलियोबल है जो आपको आपके प्रिलिम्स 2020 को क्लियर करने में हेलफफुल सीध होगा तो ये एक बिजनस लाइन में कवर किया कि ब्लैक क्लैड प्रोटेस्ट फ्रॉंग होंग कॉंग कॉंग के अंदर प्रोटेस्ट चल रहे हैं कि वो लोग अपनी डेमोक्रसी को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं मेंलेंड चाइना की अगेंस्ट ठीक है are correctly matched umbrella revolution क्या आगे लिखा है जपान yellow west movement क्या आगे लिखा है France, pink tide क्या आगे लिखा है Latin American countries तो basically ये different different revolutions different different movements जो है वो चले हैं international arena के अंदर और अलग-अलग countries जिन areas के अंदर ये चलाए गए हैं उनका इसके अंदर mention किया गया है तो अगर आपको पता है आपने कभी इनके बारे में सुना नहीं है तो आप इस question को attempt नहीं करेंगे तो देखते हैं क्या है है A series of sit-in protests often called umbrella revolution sometimes used interchangeably ठीक है ये होंग कोंग के जो protest है अब ये आज का protest नहीं हो रहा नहीं ये December 15 2014 में पूरा का पूरा एक तरीके से start हुआ था तो उसका नाम इनोंने umbrella revolution रखा या फिर umbrella movement या फिर occupy movement तो आपको इनके नाम जो है वो अच्छे से पता होने चाहिए अब second statement इसमें ये कह रहेगी the yellow west movement और yellow jacket movement was a populist grassroot political movement for economic justice कहाँ पे हुआ France के अंदर तो अगर question देखेंगे तो मैंने वाँ Japan mention कर रहा it means वो गलत है ठीक है Hong Kong के अंदर जो revolution हुआ उसको बोलते है umbrella revolution और अभी जो France के अंदर अगर आपको idea होगा पिछले साल काफी news में आया था कि France की government ने climate change को protect करने के लिए वहाँ पे fuel के उपर taxes बढ़ा दिये अब वहाँ की जो जनता है उन्होंने revolt कर दिया तो उसका नाम जो है yellow west movement रखा गया चीक है तो हमें इसका idea होना चाहिए कि यह France में हुआ था फिर pink tide जो third था वो किसे बोलते हैं कि Latin American countries South American countries के नदर क्या हो रहा था कि वहाँ पे left wing governments आ रही थी left wing governments तो left wing governments Latin American countries में आ रही थी elect होके तो इसलिए वहाँ पे उसको pink tide movement का नाम दिया गया कि अलग-अलग countries में दुबारा left wing की governments आ रही है और Latin American countries South American countries वहाँ पे जो है इसका नाम pink tide रखा गया तो अब आप इस question को आराम से attempt कर लेंगे Thank you